है आपका, यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश से बोले तो एक से तेरह तक के लेटर को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से पंद्रहवें अक्षर के बाएं सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो लेफ्ट से आपको पंद्रहवां लेटर चलना है और उसके लेफ्ट में वापस से आठवां लेटर चलना है। तो जब लेफ्ट से लेफ्ट हम चलते हैं तो यहाँ पर जो संख्याएं हैं से लेफ्ट साइड से हमें पंद्रह अक्षर आगे जाएंगे और जिस पोजीशन पर हम आ गए उसके बाएं हमें वापस आठ अक्षर आ जाएंगे। तो आपको लेफ्ट में कितने अक्षर चलने पड़ेंगे? यहाँ पर पंद्रह में से आठ घटाया तो सात अक्षर आपको चलने पड़ेंगे। तो यहाँ पर आपको ए बी सी डी लिखनी पड़ेगी, A B C D E F G H I J K। K तक हमने लिख ली। के के बाद में एल एम। तो ये आपके तेरह अक्षर यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं, जिनको हमने क्या कर दिया, रिवर्स ऑर्डर में कर दिया। तो यहाँ पर एम आपका एक नंबर पे है, एल दो नंबर पर है, के आपका तीन नंबर पर है, जे चार नंबर पर है, आई आपका पाँच नंबर पर है। इसी प्रकार छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो इन्हें हमें उल्टे क्रम में लिख दिया है। अब आपको लेफ्ट साइड से कौन से अक्षर पर जाना है, सातवें अक्षर पर जाना है। तो सातवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, आपका जी हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो लेटर आएगा आपका जी आएगा, क्योंकि एम आपका लेफ्ट वाली पोजीशन पे आ गया है, क्योंकि प्रथम अर्धांश को हमने विपरीत क्रम में लिखा है। तो विपरीत विपरीत क्रम में हमने यहाँ पर काउंटिंग लिखी और सात नंबर पे हमारा जी लेटर आ गया है। क्वेश्चन है आपका, दिए गए फिगर में कितने त्रिभुज है, ये आपको यहाँ पर काउंट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं शीर्ष से जो खींची गई रेखाएं हैं वो आधार को कितने भागों में बांटती है, वो हम काउंट करेंगे। तो ये शीर्ष नंबर फर्स्ट हो गया, ये शीर्ष नंबर सेकंड हो गया। तो फर्स्ट आधार की हम बात करते हैं तो एक दो तीन, तीन भागों में बांटती है, तीनों को आपस में जोड़ लेंगे तो एक प्लस दो तीन हो जाएगा, तीन और तीन छः हो जाएगा। तो ये फर्स्ट नंबर जो फिगर है उसमें त्रिभुजों की संख्या छः है। इसी प्रकार सेकंड वाले त्रिभुज में शीर्ष से खींची गई रेखाएं आधार को यहाँ पर चार भागों में बांटती है, तो चारों को हमने आपस में जोड़ लिया तो एक और दो तीन हो गया, तीन और तीन छः हो गया, छः और चार दस हो गया। तो यहाँ पर आपके त्रिभुजों की संख्या दस हो गई।
जो पॉइंट नंबर सेकंड है आपका शीर्ष उससे और इन दोनों के मिलने से कोई भी नया त्रिभुज जनरेट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो रेखाएं हैं वो आपस में मिल नहीं रही है, तो इन दोनों के यहाँ से कोई भी नया त्रिभुज नहीं बन रहा। तो छः प्लस दस कितना हो जाएगा आपका, सोलह हो जाएगा। तो त्रिभुजों की संख्या हमारी सोलह हो जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर बी में गिवन है। तो बी हमारा दिए गए क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। क्वेश्चन है आपका सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को शनिवार था, तो बाईस दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को कौन सा वार होगा? तो आपको यहाँ पर उन्नीस सौ बयासी से कौन से साल में जाना है, उन्नीस सौ चौरासी में यहाँ पर जाना है। और यहाँ पर सत्रह दिसंबर की आपकी बात हो रही है, तो सबसे पहले यहाँ पर सत्रह दिसंबर से हमें सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी तक जाएंगे, उसके बाद में बाईस तक जाना है, तो इसमें पाँच दिन और ऐड कर देंगे। तो इन दोनों के अंदर ये कितने साल का अंतर है, यहाँ पर ये दो साल का अंतर है। और आप सभी जानते हैं उन्नीस सौ बयासी का जो साल होता है उसमें दिनों की संख्या कितनी होती है, तो दिनों की संख्या आपकी तीन सौ पैंसठ होती है। तीन सौ पैंसठ आपके दिन होते हैं। इसी प्रकार तिरासी में आपके तीन सौ पैंसठ दिन होंगे और चौरासी में आपके कितने दिन होंगे, तीन सौ छियासठ दिन होंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने तीन सौ पैंसठ दिन लिया, उसमें सात का भाग दिया, तो सात पंजे पैंतीस, एक बचा उतारा पाँच, सात दूनी चौदह, तो यहाँ पर आपके शेष दिन एक बचे। और सन उन्नीस सौ चौरासी में आपके शेष दिन कितने बचेंगे, सात पंजे पैंतीस, एक बचा उतारा छः, तो सोलह हो गया आपका, तो सात दूनी चौदह, तो यहाँ से शेष दिन आपके दो बचे, तो एक और दो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। मतलब सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी तक आपको पहुंचने के लिए शनिवार से आपको कितने दिन आगे जाना पड़ेगा, तीन दिन आपको आगे जाना पड़ेगा। तो शनिवार के बाद में रविवार आता है, रविवार के बाद में सोमवार आता है और सोमवार के बाद में मंगलवार आता है। मतलब सत्रह दिसंबर का जो वार है वो आपका कौन सा वार है, ये आपका मंगलवार है। अब आपको मंगलवार आपका आ गया सत्रह दिसंबर का, और आपको ज्ञात क्या करना है, बाईस दिसंबर का आपका जो वार है वो आपको याद करना है। तो यहाँ पर ये मंगलवार से पाँच दिन आगे जाएंगे या मंगलवार से हम दो दिन पीछे जाएंगे, तो आपका कौन सा वार आ जाएगा, रविवार आपका वार आ जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए सी में गिवन है। तो बाईस दिसंबर उन्नीस उन्नीस सौ चौरासी का वार रविवार होगा और सही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा, ये आपको फाइंड आउट करना है दी गई number series में से। तो यहाँ पर आपकी number series है सत्रह बारह सात दो और उसके आगे खालिस्तान है। ये खालिस्तान वाली संख्या आपको फाइंड आउट करनी है। तो इसके पहले हमें number series लिखते हैं सत्रह बारह सात दो और उसके आगे खालिस्तान है। तो सबसे पहले आपको सत्रह से बारह पर जाना है। तो सत्रह में से अगर पाँच को घटा दिया जाए तो आप बारह पर पहुंच जाओगे। इसी प्रकार बारह से अगर आपको सात पर जाना है तो बारह में से हमें अगर पाँच घटा देते हैं तो हम सात पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार सात से आपको दो पर जाना है तो यहाँ पर भी आप पाँच घटा देंगे। सिमिलरली सात से अगर आपको खालिस्तान पर जाना है तो यहाँ पर भी पाँच हमें घटा देंगे। तो दो में से हमें माइनस का पाँच करेंगे तो आपका माइनस का तीन बचेगा। तो कहने का मतलब है खाली स्थान पर ही माइनस तीन आएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में गिवन है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ही हो जाएगा।